नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मिस्को न्यूज़ में। दोस्तों, आज मैं दिल्ली पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा की संभावित कट ऑफ का पूरा विश्लेषण करने वाला हूं। उससे पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको सरकारी नौकरी से संबंधित किसी भी परीक्षा या परिणाम के बारे में या कट ऑफ के बारे में कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा, जैसा कि आप जानते हैं, इसकी लिखित परीक्षा कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं इसकी कट ऑफ का पूरा विश्लेषण करने वाला हूं कि इन इसमें जनरल कट ऑफ क्या हो सकती है, ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस, इन सभी कैटेगरीज की अलग-अलग कट ऑफ क्या हो सकती है, उस बात का मैं पूरा विश्लेषण करने वाला हूं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, ये भर्ती परीक्षा बहुत सारे दिनों में और बहुत सारी शिफ्ट में आयोजित हुई थी। तो जाहिर सी बात है, अलग-अलग शिफ्ट का पेपर अलग-अलग होता है। किसी शिफ्ट का पेपर तो आसान होता है और किसी शिफ्ट का पेपर हार्ड होता है। तो इसी हार्ड और आसान के लेवल को नॉर्मल करने के लिए एसएससी के द्वारा नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अपनाई जाती है। ठीक है दोस्तों, और नॉर्मलाइजेशन के बाद सभी बच्चों के नंबर कुछ ना कुछ बढ़ते हैं। किसी का एक नंबर बढ़ता है, किसी के दो बढ़ते हैं, किसी के चार बढ़ते हैं, किसी के आठ बढ़ते हैं, किसी के दस नंबर बढ़ते हैं। तो दोस्तों, हर शिफ्ट का पेपर अलग-अलग था और हर बच्चों के नंबर अलग-अलग बढ़ेंगे। तो नंबरों का बढ़ना और पेपर का आसान या हार्ड होना वो बाद की बात है। ठीक है, तो मैं आपको जो कट ऑफ बताने वाला हूँ वो नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया से पहले की है। मतलब अगर आपके आंसर की देखने के बाद इतने नंबर बन रहे हैं तो आप अपनी फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए, आपका रिटन एग्जाम 100% क्वालिफाई हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब मैं बात कर लेता हूं इसकी अलग-अलग कट ऑफ की। दोस्तों शुरू करता हूं, सबसे पहले बात कर लेता हूं जनरल कट ऑफ की। दोस्तों सामान्य का इसमें कट ऑफ रहने वाला है 67 नंबर से 69 नंबर। और मैं आपको ये बता दूं, ये जो नंबर हैं ये नेगेटिव मार्किंग काटने के बाद हैं। इसमें वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग भी थी, तो one by four negative marks काट कर ही ये नंबर मैं आपको बता रहा हूँ जनरल के लिए 67 से लेकर 69 नंबर। और आपको पहले ही बताकर चल रहा हूँ कि ये जो नंबर मैं बता रहा हूँ ये नॉर्मलाइजेशन से पहले के हैं। जब आप अपनी आंसर की देख लोगे तो उसके बाद जो आपके नंबर आएंगे उसके आधार पर मैं एक कट ऑफ बता रहा हूँ, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन के बाद नंबर सभी के इंक्रीज होते हैं। ठीक है, तो ये कट ऑफ है सामान्य का। दोस्तों अब बात कर लेता हूँ मैं ओबीसी के संबंध में, अदर बैकवर्ड क्लास।
तो ओबीसी का जो कट ऑफ है वो आपका पैंसठ से लेकर सड़सठ नंबर, 65 से लेकर 67 नंबर तक जाएगा। दोस्तों जो मैं कट ऑफ बता रहा हूँ ये कट ऑफ इसी के आसपास रहने वाला है। मैंने पिछले 10 से 12 परीक्षाओं का कट ऑफ भी बताया था जो बिल्कुल एक्यूरेट उसी के आसपास गया था। ठीक है, अब बात कर लेता हूँ मैं ओबीसी के बाद आती है बात ईडब्ल्यूएस की, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन। दोस्तों ईडब्ल्यूएस का जो कट ऑफ है वो ओबीसी के लगभग बराबर ही रहता है, तो 65 से 67 आप मानकर चलिए। अब बात कर लेते हैं एससी कट ऑफ की। दोस्तों इसमें जो एससी का कट ऑफ रहेगा वो रहेगा 60 से लेकर 62 नंबर। ठीक है, और अब बात कर लेते हैं एसटी, शेड्यूल्ड ट्राइब का जो कट ऑफ रहने वाला है इसमें वो रहेगा 55 से लेकर 57 नंबर। दोस्तों अब आप बात कर लेते हैं गर्ल्स का कट ऑफ क्या रहेगा। गर्ल्स का इसमें कट ऑफ रहने वाला है 61 से 63 नंबर। दोस्तों एक बात और है, गर्ल्स जो हैं दिल्ली पुलिस की परीक्षा में गर्ल्स काफ़ी कम आई थी, तो इस हिसाब से गर्ल्स के लिए काफ़ी कंपटीशन कम भी हुआ है, तो हो सकता है गर्ल्स की मेरिट इससे भी एक दो नंबर कम चली जाए। ठीक है, लेकिन आप संभावित ये मानकर चलिए कि 61 से लेकर 62 या 63 तक कट ऑफ गर्ल्स की जाएगी। गर्ल्स में कम, कंपटीशन काफ़ी कम है और महिलाएं, महिलाओं ने इस भर्ती परीक्षा में काफ़ी कम उपस्थिति दर्ज की है। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया इसकी कट ऑफ के संबंध में। और आगे बात कर लेता हूँ दोस्तों, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में एक बात मैं आपको बता दूं मुख्य रूप से, इस भर्ती परीक्षा का जो पेपर था वो काफ़ी हम कह सकते हैं मॉडरेट था, पेपर आसान नहीं था बिल्कुल भी। ठीक है, और पेपर मॉडरेट था, बच्चों को पेपर हल करने में काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ रही थी। ठीक है, और पेपर का हर पोर्शन काफ़ी मॉडरेट था, आसान हम नहीं कह सकते, इसलिए कट ऑफ जो है आपकी ज़्यादा नहीं जाएगी, कट ऑफ इसी के आसपास रहने वाली है। पिछली बार से पेपर काफ़ी हार्ड आया था, इस बात में कोई शक नहीं है। 10 से पंद्रह हज़ार बच्चों का मैंने रिव्यू लिया है, उनसे बात की है, उनके कमेंटों को पढ़ा है और तब ये मैंने आकलन किया है इस कट ऑफ का। और कट ऑफ आपका इसी के आसपास रहेगा और ये कट ऑफ नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया से पहले का है। आंसर की जारी होने के बाद जब आप, आप अपने नंबर चेक कर लोगे तो वो कट ऑफ मैं बता रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, जब आंसर की जारी हो जाएगी तो आप अपने नंबर चेक कर लेना, उसी के आधार पर मैं ये कट ऑफ आपको बता रहा हूँ। और इसकी आंसर की बहुत जल्द एसएससी घोषित करने वाला है। 4 से 5 दिनों में स्टाफ सिलेक्शन कमीशन अपनी वेबसाइट पर दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की आंसर की अपलोड कर देगा।
तो ठीक है दोस्तों, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की संभावित कट ऑफ के संबंध में यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं। और दोस्तों, गवर्नमेंट जॉब की ऐसी ही न्यूज़ सबसे पहले पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।